हेलो बच्चों।
ज़मीर जिंदा रख, कबीर जिंदा रख, सुल्तान भी बन जाए तो दिल में फकीर जिंदा रख, हौसलों के तरकश में कोशिश का वो तीर जिंदा रख, हार जा चाहे जिंदगी में सब कुछ, मगर जीतने की उम्मीद जिंदा रख। Hello everyone, welcome to Physics Wallah Foundation channel. क्या हाल चाल है प्यारे बच्चा लोग, मचा रहे हो कि नहीं? मचा तो रहे होंगे, मजा आ रहा होगा। अभी भी कभी जागे नहीं हो, कभी अभी भी सोच रहे हो कि समय बहुत है, तो यार उड़ान में सात चैप्टर हो गए, आज चैप्टर नंबर एट स्टार्ट होने वाला है। तो जो लोग साथ में चल रहे हैं बहुत ही बढ़िया, जो लोग पीछे रह गए हैं, नया चैप्टर है, नई शुरुआत है, नई ब्रांच है मैथमेटिक्स की, है ना। तो पुराना कभी नहीं भी देखा है तो इस चैप्टर को भी रेगुलर देखोगे अब से तो भी सारी बातें समझ में आएगी। Trigonometry के दो चैप्टर है आपके टेंथ मैथमेटिक्स में, चैप्टर नंबर एट और चैप्टर नंबर नाइन। पहला जो चैप्टर है वो है introduction to Trigonometry. मैं एक चीज़ बता दूं आपको, इलेवेंथ में भी पढ़ना है, ट्वेल्थ में इनवर्स पढ़ना है, तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ही आसान चैप्टर है। बोलोगे आसान तो सभी को बोलते हो यार, ये चैप्टर है ना, केवल क्या करना है पता है तुमको, साइड और एंगल में एक रिलेशन देती है ये ब्रांच मैथमेटिक्स की, जिसका नाम है Trigonometry. ये ग्रीक लेटर से मिलके बना है। ट्रिगोन मतलब ट्रायंगल, तीन साइड बेसिकली जो फिगर की होती है उसको ट्रायंगल बोलते हैं, और मैट्री मतलब मेजरमेंट। तो साइड और एंगल में रिलेशन जो दे दे वो ब्रांच मैथमेटिक्स की Trigonometry कहलाती है। और उसको class 10th में बहुत बेसिक चीजें आपको बतानी है, बहुत ही बेसिक बातें आप लोगों के साथ करनी है। तो शुरू करते हैं Trigonometry की, एकदम मुस्कान के साथ। पेन और कॉपी निकाल लो, हेडिंग डाल लो, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो डिस्कस करेंगे। तो शुरू करें। सबसे पहले ये मैथमेटिशियन आप लोगों को दिख रहे होंगे, ये एक एस्ट्रोलॉजर भी है और बहुत ही कमाल के मैथमेटिशियन है ये। इन्हीं को आप कह सकते हो कि यार ये जो है, this is the man who is responsible for this chapter. Trigonometry के लिए ये रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि ये फाउंडर है जिन्होंने पहली बार Trigonometry को समझा था कि यार जो ट्रायंगल है उनके जो साइड है और उनके जो एंगल है उनमें कुछ रिलेशन बनाया जा सकता है। इन्होंने वो Trigonometry की टेबल लिख के दी थी जिनका नाम है हिप्पार्कस। ये बहुत पहले की बात है, देखो ब्लैक एंड व्हाइट फोटो मिला है अपने को, है ना। तो ये कौन है? He is the founder.
of trigonometry. Founder है ये Trigonometry के, Trigonometry के जनक है ये। ओके, इनके कारण आपको ये चैप्टर और इसके बाद एक और चैप्टर है हाइट एंड डिस्टेंस, जहां पे अपन यूजेस पढ़ेंगे Trigonometry के। Trigonometry बेसिकली होती क्या है, अभी मैंने देखा उसके नाम से ही समझ में आ रहा है, मेजरमेंट ट्रायंगल्स का। ट्रायंगल्स में भी मेजरमेंट किस तरीके से करना है, तो एंगल्स और साइड में रिलेशन देता है ये Trigonometric Ratios. Trigonometric Ratios ही हमारे काम की चीज है जो हमको समझना है। Class 10th में आपको केवल ये समझना है कि Trigonometric Ratios क्या होते हैं। तो Trigonometric Ratios क्या होते हैं, कोई भी ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल की मैं बात करूं, है ना। अब तुम बोलोगे क्या Trigonometry केवल राइट एंगल ट्रायंगल में लगती है? तो एक बात बता दूं, जो बोलेंगे कि यस, है ना, बिल्कुल, क्योंकि छह trigonometric ratio right angle triangle में ही लगते हैं। पर तुम किसी भी ट्रायंगल को, जैसे कोई भी तुम्हारे पास ट्रायंगल दिया है, तो यार उसको बाइसेक्ट करके एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करके दो राइट एंगल ट्रायंगल में बना सकते हो। भाई मेरे पास ये ट्रायंगल था ए बी सी, मैंने ए डी परपेंडिकुलर डाल दिया बी सी पर, तो ये दो राइट एंगल तैयार हो गए ए डी बी और ए डी सी, है ना। तो किसी भी ट्रायंगल में एक राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म हो सकता है और वहां पर आप Trigonometry लगा सकते हो। ये Trigonometric Ratios होते क्या है, तो यहां पे मैंने स्पेसिफिकली लिखा है कि राइट ट्रायंगल की बात कर रहे हैं हम। किसकी बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं राइट ट्रायंगल की। Okay, this is important. The ratio of the side of a right triangle with respect to its acute angle are called trigonometric ratios. मतलब मैं राइट ट्रायंगल को जानता हूं यार, कुछ इस तरीके से दिखता है राइट ट्रायंगल, है ना, ये 90 डिग्री होता है, ये दोनों एक्यूट एंगल होते हैं। तो एक्यूट एंगल और साइड में जो रिलेशन दे दे वो होते हैं आपके Trigonometric Ratios. और ऐसे छह Trigonometric Ratios है जो हम डिस्कस करेंगे। तो ये बहुत ही जनरल आइडिया दे दिया Trigonometry क्या है। It is just a branch of mathematics that deals with the side and angle relation of a triangles. और मैं किस ट्रायंगल की स्पेसिफिकली बात कर रहा हूं? राइट ट्रायंगल्स की, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो किस पे डिफाइन होते हैं? राइट ट्रायंगल्स पे डिफाइन होते हैं। छह तरह के Trigonometric Ratios होते हैं, sine, cosine, tangent, cosecant, secant and cotangent. ये छह Trigonometric Ratios है, क्या होते हैं बातें करूंगा। केवल अभी ये डेफिनेशन को समझो, Trigonometric Ratios क्या है। The ratio of the side of a right triangle with respect to its acute angle are called trigonometric ratios, और उसी को टी रेशियोज भी बोलते हैं, उसी को टी रेशियोज भी बोलते हैं। बड़े आगे चलिए, तो हिप्पार्कस के बारे में बातें हो गई। अब बात करते हैं कौन-कौन से Trigonometric Ratios होते हैं। उसके पहले एक राइट ट्रायंगल आप लोगों के सामने बना है, इसका नाम दे देते हैं यार, इस राइट ट्रायंगल का नाम दे देते हैं। इस राइट ट्रायंगल का नाम देते हैं मानो P, Q और R। और यार ये वाला एक एक्यूट एंगल है, इसका नाम मैंने दे दिया थीटा। थीटा एक ग्रीक लेटर है, मैंने रिप्रेजेंट कर दिया थीटा से, है ना। ये एक वेरिएबल है। Theta is basically the representation for a angle. Okay, angle को अपन जनरली थीटा से रिप्रेजेंट करेंगे। अब यार ये थीटा मेरा एक्यूट एंगल है, मेरे को दिख रहा है कभी ये 90 डिग्री है तो ये दोनों एक्यूट एंगल होंगे, डेफिनेटली सी बात है, है ना, तभी तीनों का सम 180 डिग्री होगा। तो ये ऑब्ट्यूज एंगल तो हो नहीं सकता, कभी ऑब्ट्यूज होगा तो दो एंगल का ही सम 180 से ज्यादा हो जाएगा। तो राइट ट्रायंगल में, राइट एंगल ट्रायंगल में एक एंगल 90 डिग्री होता है, बाकी दोनों एक्यूट एंगल होते हैं। तो यार ये थीटा की मैं बात करूं तो यार ये थीटा के सामने वाली साइड, थीटा से दो साइड निकल रही है। आपको पता है राइट ट्रायंगल में सबसे लॉन्गेस्ट साइड जो होती है वो 90 डिग्री के सामने वाली होती है, जो कि पी आर है। तो यहां पे मैं बात करूं तो 90 डिग्री ये अपना क्यू पे बन रहा है, दिस इज माई 90 डिग्री। आराम से सारी बातों को देखना, कभी पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो नोट कर लेना। 90 डिग्री के सामने वाली साइड, 90 डिग्री के सामने वाली साइड सबसे बड़ी होती है, जो सबसे बड़ा एंगल होता है ट्रायंगल का, उसके सामने वाली साइड भी सबसे बड़ी होती है। ये inequality of triangle class 9th में पढ़ा हुआ है। तो यार ये 90 डिग्री है तो इसके सामने पी आर है, तो यार ये पी आर मेरी क्या है, दिस इज माई हाइपोटेनस, है ना। ये पी आर मेरी लॉन्गेस्ट साइड है, इसको मैं कैपिटल एच से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, ठीक। ये थीटा है ना, इस थीटा के सामने वाली साइड को, इस थीटा के सामने वाली साइड को, मतलब ये थीटा है जिस एक्यूट एंगल की मैं बात कर रहा हूं वो मेरा थीटा है, तो उसके सामने वाली साइड को, सामने मतलब अपोजिट वाला कह रहा हूं मैं, तो थीटा के अपोजिट साइड कौन सी है, पी क्यू। तो ये पी क्यू को क्या बोलते हैं, it is opposite side. Theta क्या है, थीटा के सामने जो साइड है वो तुम्हारी अपोजिट साइड होगी। जो थीटा के साथ लगी हुई साइड है, एक तो हाइपोटेनस हो ही गई, उसके अलावा जो थीटा को फॉर्म कर रही है एक और साइड बची है, दैट इज क्यू आर, ये तुम्हारी होगी एडजेसेंट साइड। तो यहां पर आराम से नोट कर लेना, ये पी क्यू जो है ये तुम्हारी क्या है, it is opposite side, okay, ये अपोजिट साइड है, है ना। और जो तुम्हारी क्यू आर है या मैं बोलूं आर क्यू है, वो तुम्हारी है एडजेसेंट साइड।
बहुत आराम से सारी बातों को समझ लो। मैं किस एंगल की बात कर रहा हूं? थीटा मेरा कौन सा एंगल है? Angle P R Q. This theta is my angle P R Q and which is a acute angle. कौन सा एंगल है ये? एक्यूट एंगल है। तो पी आर क्यू के सामने वाली साइड को बोलेंगे अपोजिट साइड, उसके साथ लगी हुई दो साइड होगी जो 90 डिग्री के सामने, उसको बोलते हैं हाइपोटेनस, आपको पता है, ओके। और जो उसके साथ लगी हुई है that is called adjacent side, okay. अच्छा, इस अपोजिट साइड को ही बच्चे परपेंडिकुलर भी बोलते हैं, इस अपोजिट साइड को ही बच्चे परपेंडिकुलर भी बोलते हैं, और इस एडजेसेंट साइड को ही बच्चे बेस भी बोलते हैं। इस एडजेसेंट साइड को बच्चे बेस भी बोलते हैं, ओके। पी क्यू अपोजिट साइड है, किसके रिस्पेक्ट में? रेफरेंस मेरा इंपॉर्टेंट है। यहां पे मैं बात किसकी कर रहा हूं? मैंने कहा था ट्रिग्नोमेट्री में अपन एंगल और साइड की बात करेंगे, तो ये जो मेरा रेफरेंस एंगल है, इस एंगल को मत भूलना। मैं किस एंगल की बात कर रहा हूं, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, उसको मत भूलना। मैं एंगल पी आर क्यू की बात कर रहा हूं बच्चों, एंगल पी आर क्यू की बात कर रहा हूं। एंगल पी आर क्यू के लिए ये अपोजिट साइड है, मतलब पी क्यू परपेंडिकुलर होगा, आर क्यू एडजेसेंट साइड है, है ना, लगी हुई साइड, एडजेसेंट मतलब लगी हुई, अपोजिट मतलब सामने वाली, थीटा के सामने वाली साइड को अपोजिट बोलेंगे, इस आर क्यू को एडजेसेंट बोलेंगे। यार इसमें तो कोई कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए, है ना। ये मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ये यहां पे ही बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं और फिर वो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जब डिस्कस होता है तो उनको कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। केवल तुमको इतनी बात याद रखनी कि कौन से एंगल की मैं बात कर रहा हूं। यार कभी मैं थीटा मैंने ये माना तो उसके लिए एडजेसेंट साइड ये हो गई, अपोजिट साइड ये हो गई। मान लो एंगल पी आर क्यू की जगह मैं कोई दूसरे एंगल की बात करता कि यार ये angle R P Q, angle R P Q के लिए, है ना, एंगल आर पी क्यू के लिए मानो ये मेरा कोई एंगल है एक्स, भी angle R P Q is basically X, और तुमको पता है एक्स की वैल्यू क्या होगी, दैट इज 90 माइनस थीटा। भाई ये थीटा है, ये 90 है और ये एक्स है, तो वो एक्स की वैल्यू ऑब्वियस सी बात है 90 माइनस थीटा होगी। यार इस एक्स के लिए आर पी क्यू के लिए सामने वाली साइड, सामने वाली साइड कहलाएगी अपोजिट साइड। इस आर पी क्यू के लिए, आर पी क्यू के लिए सामने वाली साइड कहलाएगी अपोजिट साइड। मतलब उस आर पी क्यू के लिए जो आर क्यू है वो कहलाएगी opposite side. Okay, very important point है बच्चा। और जो पी क्यू है वो कहलाएगी एडजेसेंट साइड। हाइपोटेनस तो वही रहेगी, लॉन्गेस्ट साइड 90 डिग्री के सामने वाली। जब तुम ये वाला एंगल ऑफ रेफरेंस भी लोगे तो भी कोई कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। ये बेसिकली एंगल ऑफ रेफरेंस है। जब मैंने केस 2 है ये मेरा, this is my case 2 and this is my case 1।
This is my case one. Okay, for case two R Q मेरी अपोजिट साइड कहलाएगी और पी क्यू, भाई एक्स के लिए तो ये एडजेसेंट साइड हो जाएगी, तो एक्स के लिए ये वाली साइड क्या हो जाएगी, दिस इज एडजेसेंट साइड। और यार एडजेसेंट साइड को ही बेस बोलते हैं और अपोजिट साइड को ही परपेंडिकुलर बोलते हैं। ओके, डोंट गेट कंफ्यूज्ड। तो यार ये जो परपेंडिकुलर है और बेस है, या मैं बोलूँ जो एडजेसेंट साइड है और अपोजिट साइड है, ये डिपेंड करता है एंगल ऑफ रेफरेंस पे। कभी मैं एंगल आरपीक्यू ले रहा हूं तो एडजेसेंट साइड और अपोजिट साइड बदल जाएगी, कभी मैं एंगल पीआरक्यू ले रहा हूं तो एडजेसेंट साइड अपोजिट साइड बदल जाएगी। किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में इन दो एंगल की ही बात करेंगे क्योंकि ये दो ही एक्यूट एंगल है। तो Trigonometric रेशियो की जो डेफिनेशन थी, वापस आ जाओ, the ratio of the side of a right triangle with respect to its acute angle. Acute angle वो दो ही है, उन दो का रिलेशन साइड के साथ। ओके, साइड कौन कौन सी होगी, एडजेसेंट, अपोजिट और हाइपोटेनस, उनके साथ रिलेशन को ही Trigonometric Ratios कहते हैं। क्लियर है ये पॉइंट? बहुत आराम से सारी बातों को लिख लेना, समझ गए होंगे। ये इंपॉर्टेंट है बच्चा, एंगल ऑफ रेफरेंस। अब मैं एक एक्टिविटी करा देता हूँ, एक क्वेश्चन करा देता हूँ, किसी को कोई कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। जैसे कि पहला केस है, पहला केस है एंगल ऑफ रेफरेंस क्या है, एंगल ए की बात कर रहे हैं। यहाँ पे एंगल ए को मैं बोल देता हूँ एक्स, है ना। एंगल एक्स के लिए अपोजिट साइड क्या होगी भैया, हाइपोटेनस तो क्लियर है एसी, 90 डिग्री के सामने वाली साइड होती है हाइपोटेनस, उसमें तो मेरे ख्याल से किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। जो सबसे बड़ी होती है वो हाइपोटेनस कहलाती है, वो लिखा हुआ है, हाइपोटेनस एसी होगी। इस एक्स के लिए भाई रेफरेंस क्या है, angle of reference angle A बोला है, मतलब ये वाला एंगल बोला है। एंगल एक्स के लिए ये आपकी अपोजिट साइड होगी जो कि बीसी है, जिसको परपेंडिकुलर भी बोलते हैं, यही अपोजिट साइड, ठीक है, अभी जो समझाया मैंने। और ये एक्स के लिए ए बी तुम्हारी क्या होगी, एडजेसेंट साइड, मतलब भाई जो भी एंगल बनेगा दो साइड से बनेगा, एक तो उसमें से हाइपोटेनस हो जाएगी, जो एक और साइड लगी हुई होती है इस एंगल एक्स के लिए, दिस इज एडजेसेंट साइड। तो ये ए बी जो है वो क्या हो जाएगी, एडजेसेंट साइड। ओके, तो डोंट गेट कंफ्यूज, जहां भी मैंने परपेंडिकुलर लिखा है मैं कहना चाह रहा हूं कि वो अपोजिट साइड को बता रहा है, है ना। और जहां भी मैंने बेस यूज किया है वो बेसिकली मेरे एडजेसेंट साइड को बता रहा है। अगला आपका एबीसी है, एंगल ऑफ रेफरेंस, दो सेकेंड ये सी कर लेना, इसको सी कर लेना, ये बी ही आ गया यहां पर, इसको सी कर लो।
है ना, इसको सी कर लो क्योंकि बी यहां पे है, है ना, और एंगल ऑफ रेफरेंस क्या बोला, सी बोला है, तो दिस इज योर सी। अब एंगल ऑफ रेफरेंस कभी सी हो गया तो सी के सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, मतलब ए बी परपेंडिकुलर हो गया, this is your perpendicular, this is hypotenuse and this will be your base. जो एडजेसेंट साइड होती है वो बेस होती है। एंगल क्यू 90 डिग्री है, यहां पे 90 डिग्री बना हुआ है। एंगल ऑफ रेफरेंस ये तुम्हारा आर है, है ना, this is angle of reference R. अब ये वाले एंगल के लिए सामने वाली साइड अपोजिट साइड होगी, उसी को परपेंडिकुलर भी बोलेंगे। ये बेसिकली 90 डिग्री के सामने वाली हाइपोटेनस हो गई, this is your hypotenuse, that is P R तुम्हारी हाइपोटेनस हो गई, सामने वाली परपेंडिकुलर हो गई, तो बचा हुआ क्या होगा, that is your adjacent side which is called base. तरीका समझ में आ गया, मतलब 90 डिग्री को देखा, 90 डिग्री के सामने सीधे गए, हाइपोटेनस मार्क कर दिया। जो angle of reference, angle of reference के सामने हमेशा परपेंडिकुलर होगा, और परपेंडिकुलर ही अपोजिट साइड, मतलब बेसिकली are के अपोजिट को ही परपेंडिकुलर कहोगे, और ये तुम्हारा बेस होगा। ठीक है, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है किसी भी तरह का। एंगल ऑफ रेफरेंस और इनमें किसी को कोई भी तरह का कोई डाउट हो तो आप पूछ लो। देखो एंगल ऑफ रेफरेंस आर था तो परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, पी क्यू हो जाएगा, बेस क्या हो जाएगा, क्यू आर हो जाएगा, और हाइपोटेनस क्या हो जाएगी, पी आर हो जाएगी। यही मैं कहने की कोशिश कर रहा हूं, ये बहुत इजीली सबको समझ में आ गया होगा। अब कुछ को लग रहा होगा यार इसमें क्यों समय बर्बाद कर रहा मैं बता दूं मैक्सिमम बच्चे यहाँ गलतियां करते हैं, इसलिए मैंने इसको थोड़े ज़्यादा एग्जाम्पल लेके आपको समझाया है ताकि आप कंफ्यूज ना हो। ये इंपॉर्टेंट है, अपोजिट साइड मतलब परपेंडिकुलर, एडजेसेंट साइड मतलब बेस। ओके, बड़े आगे अब बात करेंगे Trigonometric रेशियो की। तरीका क्या है, छह तरह के Trigonometric Ratios होते हैं। फर्स्ट होता है साइन, फिर होता है कोसाइन, ओके, फिर होता है टेंजेंट, फिर होता है कोटेंजेंट, फिर होता है सीकेंट और होता है कोसीकेंट। ये बेसिकली छह Trigonometric Ratios होते हैं। किस एंगल की बात कर रहे हैं, जैसे मैंने माना ये मेरा राइट एंगल ट्रायंगल है ए बी सी, यहां पे 90 डिग्री है। एंगल ऑफ रेफरेंस को मैं एंगल ए को ही एंगल ऑफ रेफरेंस मान रहा हूं, तो साइन ऑफ ए बेसिकली ये जो आगे लिखा है this is trigonometric ratio sine, okay, sine of A.
है ना। अब कुछ बच्चे बोलेंगे कि सर इस तरीके से भी लिखते हैं, बिल्कुल ये शॉर्ट फॉर्म है। साइन ए को आप साइन ए भी लिख सकते हो, कोसाइन ए को कॉस ए भी लिख सकते हो, this is the short form. Tangent A को टेन ए लिखते हैं, कोटेंजेंट ए को कॉट ए लिखते हैं, सीकेंट को सेक ए लिखते हैं। मतलब बेसिकली यहाँ पे ए ए लगा देना, है ना, किसी पर्टिकुलर एंगल के बारे में बातें हो रही है। इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि तुम साइन का मल्टीप्लिकेशन कर रहे हो ए में। ए तुम्हारा एंगल है, इस पे ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो ऑपरेट हुआ साइन ऑफ ए। इसको पढ़ते कैसे? Cosine of A, tangent of A, cotangent of A, secant of A, cosecant of A. तो सेक ए बोल लो इसको, कोसेक ए, कोसेक ए, या और छोटे में लिखना है तो सी एस सी ए भी लिखते हैं, कोसेक ए भी लिख सकते हो या C S C A. Okay, इस तरीके से इनको लिख सकते हो। अब ये इनके क्या होता है, तो साइन ए ये बेसिकली डिफाइन हुए हुए हैं, है ना, कि साइन ए उन्होंने यूज किया ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। वो कहते हैं कि साइन ए की वैल्यू होती है that is equal to perpendicular upon base, P upon, sorry, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse, P upon H sine A की वैल्यू होती है। कॉस ए की वैल्यू होती है base upon hypotenuse, tangent A की वैल्यू होती है perpendicular upon base, cot A की वैल्यू होती है base upon perpendicular, sec A की वैल्यू होती है that is hypotenuse upon base, and cosec A की वैल्यू होती है हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर। अब ये आपको याद रखना है। अब यहां पे कंफ्यूजन हो रहा होगा कि P क्या है, H क्या है, B क्या है, H क्या है, इसमें अब कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। एंगल ऑफ रेफरेंस क्या लिया, A, साइन ऑफ A की मैंने बात की, तो एंगल ऑफ रेफरेंस जब A है तो यार 90 डिग्री के सामने मतलब AC तो तुम्हारा हाइपोटेनस हो गया, एंगल A के सामने वाली साइड होती है परपेंडिकुलर और एंगल A के साथ लगी हुई साइड होती है बेस। बात समझ में आई? तो this is your base, this is your perpendicular and this is your hypotenuse. तो कभी मैं इसको और आगे लिखूं तो परपेंडिकुलर की वैल्यू साइन ए के लिए क्या होगी? This is perpendicular, okay, this is hypotenuse. तो परपेंडिकुलर कितना है? That is BC upon AC. Base कितना होगा? That is AB upon AC, hypotenuse will be AC. अब टेंजेंट ए क्या होता है? That is perpendicular upon base. तुमको एक चीज समझ में आ रही होगी कि जब मैं साइन को डिवाइड कर दूं कॉस के साथ तो टेन बन जाएगा, क्योंकि देखो एच और एच कैंसिल हो जाएगा, पी बाई बी बन जाएगा, ठीक है। तो एसी से एसी कैंसिल हो जाएगा, परपेंडिकुलर की वैल्यू बीसी है अपॉन ए बी। जो कॉट होता है वो रेसिप्रोकल होता है टेन का, तो उसका फॉर्मूला हो जाएगा A B upon B C, मतलब इस वाली इक्वेशन का रेसिप्रोकल कर दो।
सेक ए बेसिकली रेसिप्रोकल होता है कॉस ए का, है ना। ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये चौथा है, ये पांचवा है और ये छठा है। ओके, तो हाइपोटेनस अपॉन बेस, तो हाइपोटेनस कितना है, that is your AC, upon base कितना है, that is your A B. और इधर भी हाइपोटेनस आपका ए सी है, अपॉन परपेंडिकुलर आपका बी सी है। मेरे ख्याल से ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी। अब इसको याद कैसे रखें, तो उसका बहुत सिंपल सा ट्रिक है, है ना। ट्रिक क्या है समझना। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, है ना। इस तरीके से आप याद रख सकते हो, P B P H H B लिखा। इसके बाद इसी ऑर्डर में पहले लिखना है साइन, फिर लिखना है कॉस, फिर लिखना है टेन। ओके, टेन का रेसिप्रोकल होता है कॉट, कॉस का रेसिप्रोकल होता है सेक, साइन का रेसिप्रोकल होता है कॉसेक। देखो साइन का फॉर्मूला पी बाई एच, अब यहां पे इसको कॉलम को कंप्लीट कर दो, ये फॉर्मूले आपके तैयार हो गए। साइन का फॉर्मूला हो गया पी बाई एच, कॉस का हो गया बी बाई एच, टेन का हो गया पी बाई बी। इसको बच्चे कुछ और तरीके से भी याद रखते हैं, मैं एक तरीका और बता देता हूं। कभी तुम साइन के फॉर्मूले को देखो, कभी तुम साइन के फॉर्मूले को देखो कि यार मैं कभी बात कर रहा हूं साइन ए की, तो वो क्या होता है, वो होता है अपोजिट साइड, भाई परपेंडिकुलर को अपोजिट साइड बोलते हैं, अपॉन हाइपोटेनस होता है, अपॉन हाइपोटेनस होता है, अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेनस। तो बच्चे याद इस तरीके से भी रख लेते हैं एस ओ एच। तो इसका एक्रोनिम है ये, साइन का फॉर्मूला हो गया opposite upon hypotenuse, opposite basically perpendicular होता है, तो अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस, जैसे ये मेरा एंगल है ए बी सी, तो साइन ए का मेरे को अपोजिट क्या है, that is B C, upon hypotenuse, तो आपको समझ में आता है longest side that is A C. तो याद रखने का तरीका एस ओ एच, साइन का फॉर्मूला याद हो गया। इसी तरीके से जो कॉस का फॉर्मूला होता है दैट इज कॉस ए, तो कॉस ए का फॉर्मूला क्या बनता है, that is adjacent side, base को बोलते हैं आप एडजेसेंट साइड, है ना, अपॉन हाइपोटेनस। तो इसका एक्रोनिम क्या बनेगा, एक्रोनिम मतलब शॉर्ट फॉर्म सी ए एच। कॉस का फॉर्मूला होता है adjacent upon hypotenuse, C A H. यार याद रखने के तरीके हैं सो का, सो का, और जो टेन होता है, टेन का फॉर्मूला होता है, टेन होता है अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, तो टी ओ ए। इस तरीके से भी बच्चे याद रखते हैं। इन तीनों को याद रख लोगे तो साइन तुमको पता है, साइन का याद हो गया अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस, तो साइन का उल्टा होता है कोसाइन, तो कोसाइन का हो जाएगा hypotenuse upon opposite side. Cosine, ये जो कॉस का फॉर्मूला याद हो गया, that is adjacent upon hypotenuse, है ना। इस तरीके से सो का टो, है ना, याद रखने के तरीके हैं बच्चों। जैसे ये मैंने बेसिकली टेंजेंट का फॉर्मूला लिख दिया, ये टेंजेंट ए का फॉर्मूला क्या होता है, that is opposite side upon adjacent side. अब मैं तुमको ईमानदारी से बताऊं क्या, मैंने कभी भी इनको याद नहीं रखा, मैंने क्वेश्चनों की प्रैक्टिस की, अपने आप मेरे दिमाग में इंसर्ट हो गए। ओके, और ये वाला याद रख लोगे, पंडित बद्री प्रसाद हरहर बोले, साइन कॉस टेन ऑर्डर में लिखना है, साइन कॉस टेन, पता है टेन का उल्टा कॉट होता है तो टेन के नीचे कॉट लिख दिया, कॉस का उल्टा सेक होता है तो कॉस सेक, साइन कॉसेक। इस तरीके से भी आप दिमाग में रख सकते हो। ये आप पर है कि आपको कौन सा तरीका बेस्ट लग रहा है। इंपॉर्टेंट क्या है, दिमाग में रहनी चाहिए बातें, जो अच्छा लगे उससे याद रख लो, क्योंकि आखिरी में एट द एंड क्वेश्चनों में मचाना है, है ना। इतनी बातें क्यों कर रहे, ताकि क्वेश्चनों में आपका समय बर्बाद ना हो, कॉपियों के पन्ने ना पलटने पड़े, है ना। सारी बातें अभी समझ गए हो। अभी कितने बच्चों को याद हो गया हाथों हाथ? पंडित बद्री प्रसाद हरर बोले, साइन कॉस टेन, साइन का उल्टा होता है कॉसेक, तो साइन के नीचे लिखूंगा कॉसेक, है ना, कोस के नीचे लिखूंगा सेक, क्योंकि कॉस का उल्टा होता है सेक। तो साइन का फॉर्मूला हो गया पी बाई एच, कॉसेक का फॉर्मूला हो जाएगा एच बाई पी। इसको याद रखने का तरीका, कॉसेक का फॉर्मूला क्या हो जाएगा एच बाई पी, कॉसेक का फॉर्मूला क्या हो जाएगा एच बाई पी, है ना। ये तो पता ही है एच क्या होता है, पी क्या होता है, परपेंडिकुलर बोलो या अपोजिट साइड बोलो। कोसाइन का formula B by H, sec का हो जाएगा एच बाई बी, टेंजेंट का पी बाई बी, कॉट का हो जाएगा B by P. I hope सारी बातें सबको समझ में आ गई होगी। बड़े आगे आराम से नोट कर लेना। ये भी एक एक्रोनिम याद कर सकते हो, सो का टो, साइन का formula opposite upon hypotenuse, cosine का एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस और टेंजेंट का अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, इस पर्टिकुलर ट्रायंगल के लिए। अब यार ये वाली जो साइड होगी, this is my opposite side, है ना, एसी मेरी क्या होगी अपोजिट साइड, उसी को परपेंडिकुलर भी बोलते हैं। और ये ए बी मेरी क्या होगी, this is my adjacent side, बहुत ही बढ़िया। और ये मेरी हाइपोटेनस होगी।
है ना। सारी बातें समझ में आ गई, बड़े आगे चलो। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कुछ प्यारी प्यारी बातें हैं, पता सबको है, देख लो एक बार। द सिंबल साइन ए, है ना, बच्चे कंफ्यूज मत होना, साइन ए का क्या मतलब है, is used as an abbreviation, मतलब किसी एंगल के आगे कुछ लगा हुआ है। ओके, इसका बिल्कुल भी ये मतलब नहीं कि साइन का मल्टीप्लिकेशन हो रहा है ए के साथ, एक एंगल ए है उस पे साइन ऑपरेट हो रहा है। Okay, is used as an abbreviation for the sine of angle A. बोलेंगे कैसे, sine of angle A. Sine A is not the product of sine and A, sine separated from A has no meaning. मतलब तुम केवल ये लिख दोगे, तुम केवल ये लिख दोगे, इसका कोई मतलब है नहीं, इसका कोई मतलब नहीं है। किसी भी रेशो को डिफाइन करना है तो उसके बाद यहां पे कोई एंगल लिखना पड़ेगा, ये कहने की कोशिश की जा रही है। इसका बिल्कुल भी ये मतलब नहीं कि साइन का मल्टीप्लिकेशन हो रहा है ए के साथ, बिल्कुल बात समझ में आ गई। ये एक एंगल है, ये एक ऑपरेशन है जो कि अपन ने Trigonometric रेशियो पढ़े अभी छह, तो ये ऑपरेशन लग रहा है साइन ए में। इसका मतलब होता है, इसका मतलब होता है अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेनस, ये इसका मतलब है। अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेनस इसका मतलब है, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं कि एंगल ए की वैल्यू 45 डिग्री है तो साइन का मल्टीप्लिकेशन करना है 45 से, बिल्कुल भी ये मतलब नहीं है, है ना। Each trigonometric ratio is a real number, her trigonometric ratio एक रियल नंबर है, बेसिकली साइड का रेशियो है, तो पी बाई क्यू फॉर्म में कुछ आएगा which is a real number, है ना, पी बाई क्यू के फॉर्म में आएगा और पी क्यू दोनों रियल नंबर में ही आएंगे भाई, समझ गए। तो जितने भी Trigonometric Ratios की वैल्यूज है that will always come as a real number and has no unit, and has no unit. अब कुछ बच्चे कहेंगे कि वो नॉट डिफाइंड हो जाता है, वो नॉट डिफाइंड हो जाता है, बेसिकली वो टेंड करता है इनफाइनाइट पे, है ना। तो वो रियल नंबर बेसिकली मैं क्या कह रहा हूं कि जो तुम्हारे ये रेशियोज है, दिस रेशियोज यार अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेनस करूं, मतलब साइड के रेशियोज को मैं कभी देखूंगा किसी भी ट्रायंगल में तो वो क्या आएंगे, हमेशा एक रियल नंबर आएंगे। This is important, what I am trying to say is कि यार ये साइड का रेशियो किसी भी, इसका इसके साथ ले लो, इसका इसके साथ ले लो, इसका इसके साथ ले लो, तो बेसिकली इन छह रेशियोज के अलग-अलग कॉम्बिनेशन बनाए गए। उन छह रेशियोज मतलब इनके अलग-अलग कॉम्बिनेशन, इन तीन के क्या-क्या कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, इसका डिवाइड बाय इसके साथ, इसका डिवाइड बाय इसके साथ, एक ये, इसका डिवाइड बाय इसके साथ, इसका डिवाइड बाय इसके साथ, दो और दो चार हो गए। अब ये दोनों ले लिए, ये दोनों ले लिए, ये दोनों बचे, इसका डिवाइड बाय इसके साथ, इसका डिवाइड बाय इसके साथ, तो टोटल छह कॉम्बिनेशन बने। उन छह कॉम्बिनेशन को छह रेशियोज के नाम से डिफाइन कर दिया। ओके, क्लियर है बात। और वो सब रियल नंबर आ रही है, इनकी कोई यूनिट नहीं है। जैसे तुम यूनिट की बात करो, कोई डिस्टेंस को मेजर करते हो तो पांच किलोमीटर है ना, तो रेशियोज की क्या यूनिट होगी, लेंथ को लेंथ से डिवाइड कर दिया, मतलब यूनिट से यूनिट कैंसिल हो जाएगी। ये तो केवल एक यूनिटलेस, मतलब कोई यूनिट नहीं है इसकी। ओके, डायमेंशनलेस क्वांटिटीज है। थोड़ा मैं हाई जा रहा हूं पर इतना आपको समझ में आ गया होगा, है ना। चलो सेकंड पॉइंट क्लियर है, अब आ जाओ। The value of each of the trigonometric ratio of an angle does not depend on the side of a triangle, it only depends on the angle. Triangle की साइड पे, यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी है, does not depend on the side of the triangle, it depends only on the angle. समझना इस बात को, ये बात इंपॉर्टेंट है, इस बात को समझना। ये एक ट्रायंगल बना हुआ है, मैंने इसके सिमिलर एक ट्रायंगल और बना दिया, इसी के सिमिलर एक ट्रायंगल और बना दिया, कुछ इस तरीके से एक राइट ट्रायंगल बना दिया, ठीक है। ये थोड़ा अच्छे से दिख नहीं रहा है, इसको अच्छे से बनाते हैं। ये बेस बनाया, हाइट बनाई, इस तरीके से कुछ बनाया अपन ने, एक ट्रायंगल और बना दिया। बेसिकली इस तरीके से बनाया कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, मतलब यार ये जो एंगल है वो इस एंगल के बराबर है, ये जो एंगल है वो इस एंगल के बराबर है, और ये 90 डिग्री तो है ही, मतलब ये दोनों ट्रायंगल कैसे सिमिलर है। अब बात समझना, अब बात समझना, ये P है, ये Q है और ये R है, ये A है, ये B है और ये C है। मैं कह रहा हूँ यार ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, है ना। तो एंगल A को मैंने बोला कि यार वो मेरे एंगल P के बराबर है और एंगल जो R है वो एंगल C के बराबर है और एंगल Q तो तुम्हारा एंगल B के बराबर है ही, तभी दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए। अब ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, आपको दिख रहा है इनकी अलग अलग लेंथ है। पर यार कभी मैं बात करूं साइन ऑफ आर की, कभी मैं बात करूं साइन ऑफ आर और इधर भी मैं बात करूं साइन ऑफ सी की, तो यार बेसिकली ये एंगल आर है और ये एंगल सी है, दोनों एंगल बराबर है, तो साइन ऑपरेट होने के बाद भी दोनों वैल्यूज बराबर होगी। तो यार ट्रायंगल कोई सा भी हो, ये ट्रायंगल हो या ये ट्रायंगल हो, साइड के मेजरमेंट को मैंने अलग कर दिया, पर ऑपरेशन लगने के बाद मैं कह सकता हूं कि साइन ऑफ आर बराबर होगा साइन ऑफ सी के, क्योंकि आर बराबर है सी के, मतलब कभी एंगल बराबर है तो उनके Trigonometric Ratios बराबर होंगे। तो Trigonometric Ratios किस पे डिफाइन होते हैं? एंगल्स पे, साइड से उनका कुछ लेना देना नहीं है। अब कुछ बच्चे क्या बोलते हैं जब मैं ये पॉइंट लिखाता हूं कि सर आपने कहा साइन आर की वैल्यू, साइन आर की वैल्यू क्या होगी, that is opposite side, opposite side upon hypotenuse. Sine R के लिए अपोजिट साइड क्या है, पी क्यू, और हाइपोटेनस क्या होगी, पी आर। तो इसमें तो साइड आ रही है बच्चा, ये रेशियो को डिफाइन किया है, रेशियो की वैल्यू किस पे आ रही है, साइन आर पर, ये एंगल पे इस रेशियो की वैल्यू आ रही है। तो Trigonometric रेशियो किस पे डिपेंड करते हैं, इस पर्टिकुलर एंगल पे, एंगल आर पे। साइन ऑफ एंगल आर, ये साइन किस पे लगा है, एंगल आर पे। तो एंगल आर की वैल्यू और एंगल सी की वैल्यू बराबर है, तो साइन आर साइन सी के बराबर होगा। ये स्टेटमेंट ट्रू है।
साइन आर साइन सी के बराबर होगा, क्योंकि एंगल आर एंगल सी के बराबर है। ठीक, अब तुम साइड कुछ भी देख लो, अब तुम देख पा रहे हो यार यहाँ पे ए बी और पी क्यू अलग अलग है, ए बी और पी क्यू अलग अलग है, ए सी और पी आर अलग अलग है, पर इनके जो रेशियोज है ए बी अपॉन ए सी, मतलब देखो यहाँ पे जब तुम साइन सी की वैल्यू निकालोगे तो वो क्या आएगा, A B opposite side A B होगी अपॉन हाइपोटेनस ए सी होगी। उधर साइन आर में क्या होगा, that is P Q upon P R. तो यार P Q upon P R बराबर होगा ए बी अपॉन ए सी के, P Q upon P R बराबर होगा ए बी अपॉन ए सी के, मतलब रेशियोज बराबर है, साइड का कोई लोचा है नहीं यहाँ पे, इनका जो रेशियो है वो बराबर है, बेसिकली सिमिलर है ट्रायंगल तो रेशियोज तो बराबर होंगे ही। तो इंपॉर्टेंट क्या है कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो किस पे डिपेंड करते हैं, एंगल पे, ना कि साइड पे। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे बच्चों को कंफ्यूजन होता है इसलिए इसको इतना डिटेल में बताया कि the value of each of the trigonometric ratio of an angle does not depend on the side of the triangle, it depends only on the angle. क्योंकि किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को किसी एंगल पे आप डिफाइन करोगे तो वो एंगल पे डिपेंड करता है। क्लियर है? The value of the trigonometric ratio of an angle do not vary with the length of the side of the triangle if the angle remains the same. ये वाला पॉइंट भी मैंने समझा दिया यहां पर कि यार जो एंगल कभी सेम है, है ना, तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यू नहीं बदलती है। भाई एंगल सेम है तो साइन आर साइन सी के बराबर है, आप लेंथ को कितना भी बदल दो। तो यही कहना चाह रहा है कि जो वैल्यू है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वो वेरी नहीं करती है length of the side of a triangle के साथ, वो केवल एंगल पे डिपेंड करती है, which is very important point, इसको नोट कर लेना। If one of the trigonometric ratio of an acute angle is known, कभी तुमको किसी राइट एंगल ट्रायंगल के एक एंगल के सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पता है, जैसे ये मैंने एक ट्रायंगल तुम्हारे सामने बनाया है ना, ध्यान से देखना यहाँ पर, ये मैंने तुम्हारे सामने एक ट्रायंगल बनाया पी क्यू आर, ठीक, ये राइट एंगल ट्रायंगल बनाया। ये कह रहा है कि यार कोई एक रेशियो तुमको पता है, मतलब तुमको क्या पता है, तुमको साइन आर की वैल्यू मानो पता है, साइन आर मतलब ये वाला तुमको रेशियो पता है, साइन आर मतलब तुमको पता है P Q upon P R, तुमको पता है परपेंडिकुलर पी क्यू होगा, हाइपोटेनस पी आर होगा, opposite side upon hypotenuse. Sine R का फॉर्मूला इस तरीके से लिखोगे। कभी तुमको एक रेशियो पता है तो तुम दूसरे एक्यूट एंगल का रेशियो अपने आप निकाल सकते हो, मतलब साइन पी की वैल्यू तुम अपने आप निकाल सकते हो। कैसे निकालोगे अब देखना, साइन पी की वैल्यू कैसे निकालोगे, देखो साइन आर की वैल्यू तुमको पता है P Q upon P R, यार P Q upon P R कुछ भी हो, P Q upon P R कुछ भी हो, मानो पी क्यू की वैल्यू है थ्री एक्स है ना, और क्यू आर की वैल्यू है फोर एक्स, मतलब तुमको क्या पता है, इन दोनों का रेशियो पता है ना।
तुमको क्या पता है? साइन आर का पी क्यू पता है और पी आर पता है। पी आर तुमको मानो फाइव एक्स पता है, है ना। तो साइन आर तुमको पता है कैसे कि ये है थ्री बाय फाइव तुमको दिया हुआ है, तो मैंने क्या मान लिया पी क्यू थ्री एक्स होगा, पी आर फाइव एक्स होगा, है ना। रेशियो थ्री बाय फाइव है तो इस तरीके से मैं मान सकता हूं। तो क्यू आर अपने आप निकल जाएगा four x by applying Pythagoras theorem. भाई दो साइड आपको पता है, कभी रेशियो पता है तो उन साइड को अज्यूम कर सकते हो। यहाँ पे तुमको रेशियो दिया हुआ था साइन आर का थ्री बाय फाइव, तो मैंने पी क्यू को अज्यूम कर लिया थ्री एक्स, पी आर को अज्यूम कर लिया फाइव एक्स, तो मैं क्यू आर निकाल सकता हूँ बाय अप्लाइंग पाइथागोरस थ्योरम कि यार वो होता है P Q square plus Q R square that is equal to P R square. अब पी आर स्क्वायर कभी P Q upon P R three by five है तो पी क्यू को अज्यूम कर लिया थ्री एक्स और पी आर को अज्यूम कर लिया फाइव एक्स, यहां पुट करोगे तो क्यू आर की वैल्यू आ जाएगी फोर एक्स। एक आ गया। अब तुम सारी बातें निकाल सकते हो, तुम साइन पी की वैल्यू आराम से निकाल सकते हो। साइन पी के लिए परपेंडिकुलर फोर एक्स हो जाएगा, हाइपोटेनस यही रहेगी, तो साइन पी की वैल्यू कोई मुझसे पूछे तो वो हो जाएगी फोर बाय फाइव, क्योंकि four x upon five x होगा तो एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा। तो कभी कोई एक Trigonometric रेशियो तुम्हारे पास है तो तुम बाकी के Trigonometric रेशियो मतलब दूसरे एक्यूट एंगल के Trigonometric रेशियो आराम से निकाल सकते हो, वो भी सारे। अगला पॉइंट क्या है, ये समझ में आ गया, ये वाला पॉइंट समझ में आ गया ना? करेंगे क्वेश्चन करेंगे है ना, तो और अच्छे से फील आएगा। In an isosceles right angle triangle right angled at B, the trigonometric ratio obtained by taking either A or C gives the same value. ये वाला पॉइंट देखो, ये मेरा मानो आइसोसेलेस ट्रायंगल है ए बी सी, उन्होंने बोला एंगल बी पे 90 डिग्री और आइसोसेलेस से मतलब एंगल ए एंगल सी के बराबर है। अब यार एंगल ए एंगल सी के बराबर है तो तुमको पता है साइन ए की मैं बात करूं तो साइन ए के लिए अपोजिट साइड क्या होगी, बी सी अपॉन हाइपोटेनस क्या होगी, ए सी, है ना। साइन ए के लिए अपोजिट साइड बी सी हो गई, हाइपोटेनस हो गई ए सी, बी सी अपॉन ए सी, ये साइन ए की बात हो गई। इसी तरीके से मैं बात करूं साइन सी की, तो साइन सी के लिए, साइन सी के लिए अपोजिट साइड क्या होगी, that is A B, hypotenuse तो ए सी ही रहेगी। अब तुमको पता है ये दोनों एंगल बराबर है, बेसिकली साइन ए साइन सी के बराबर है, क्योंकि ये आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल है। तुमको पता है कि यार जो ए बी है वो बी सी के बराबर है। यार ए बी कभी बी सी के बराबर है तो मैं कह सकता हूँ साइन ए साइन सी के बराबर है। तो किसी एक पे जो Trigonometric रेशियो की वैल्यू आ रही किसी एक एक्यूट एंगल पे, वही सेम वैल्यू दूसरे रेशियो, दूसरे Trigonometric रेशियो पे भी आएगी।
ओके, तो इस तरीके से तुम कर सकते हो बिल्कुल आराम से, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है, है ना। तो ये अपना ये पॉइंट है कि कोई आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो साइन ए पे जो वैल्यू आएगी वही साइन सी पे आएगी। तुम ये भी कह सकते हो जो कॉस ए है वो बराबर है कॉस सी के, क्योंकि एंगल ए एंगल सी के बराबर है। तो बेसिकली मैंने कहा था ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो एंगल पे डिपेंड करते हैं, एंगल ही बराबर है तो उनकी वैल्यूज बराबर होगी। टेन ए टेन सी पे बराबर होगा, और जब ये बराबर है तो इनके रेसिप्रोकल भी कॉट ए कॉट सी पे बराबर होगा, सेक ए सेक सी पे बराबर होगा, और कॉसेक ए कॉसेक सी पे बराबर होगा। I hope ये वाली बात भी समझ में आ गई होगी। अगला पॉइंट क्या है, एज we know that, अच्छा ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहां पे तुम देखो, मैंने तुमको बताया साइन का फॉर्मूला, साइन ए का फॉर्मूला क्या होगा, for sine A perpendicular upon hypotenuse लगाऊंगा तो साइन ए के लिए परपेंडिकुलर क्या है, बीसी, हाइपोटेनस ये हो जाएगी, साइन ए के लिए मैं बात कर रहा हूं, बेस हो जाएगा, मैं सी पे कोई बात कर ही नहीं रहा हूं, है ना। तो साइन ए के लिए परपेंडिकुलर ये हो जाएगा, ये एडजेसेंट साइड बेस हो जाएगी और ये हाइपोटेनस हो जाएगी। तुम जानते हो हाइपोटेनस हमेशा परपेंडिकुलर से बड़ी होगी, भाई हाइपोटेनस लॉन्गेस्ट साइड है तो हाइपोटेनस हमेशा परपेंडिकुलर से बड़ी होगी, मतलब डिनोमिनेटर हमेशा न्यूमरेटर से बड़ा होगा। इसका मतलब क्या है कि इस रेशो की वैल्यू, कभी डिनोमिनेटर बड़ा है न्यूमरेटर से तो इस रेशो की वैल्यू हमेशा वन से छोटी होगी, मतलब जो साइन ए है वो लेस देन वन होगा। इसी तरीके से मैं कॉस ए का फॉर्मूला देखूं तो कॉस ए का फॉर्मूला क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेनस। तुमको पता है यार ये बेस भी हमेशा छोटा होगा हाइपोटेनस से, मतलब कॉस ए भी हमेशा लेस देन वन होगा। मतलब कॉस के साथ कोई सा भी एंगल तुम ले लो, ए लो, सी लो, कुछ भी लो, वो हमेशा लेस देन वन होगा, क्योंकि या तो उसमें परपेंडिकुलर होगा ऊपर साइन के केस में, या बेस होगा, पर डिनोमिनेटर में हमेशा हाइपोटेनस होगा जो कि न्यूमरेटर से हमेशा बड़ा है, तो ओवरऑल वैल्यू हमेशा क्या होगी, लेस देन वन होगी। ये बात कहने की कोशिश कर रहा हूं यहां पर। तो यहां पे यही कह रहा हूं, as we know that hypotenuse is the longest side in a right angle triangle, so the value of sine A और cos A is always less than one और in a particular case equal to one. किसी पर्टिकुलर केस में इक्वल टू वन भी होती है, वो किस पर्टिकुलर केस में होती है वो मैं बताऊंगा, है ना, जब तुम जीरो डिग्री बनाओगे वो करेंगे अपन डिस्कस, ये अभी छोड़ दो। और in particular case equal to one वाला मैं जब एंगल्स की वैल्यूज तुमको अगले लेक्चर में लिखाऊंगा जब बात करेंगे इस पे। Whereas the value of sec A और cosec A is always greater than और equal to one. Equal to one यहां पे भी देखो सेक ए और कॉसेक ए की बात करेंगे तो तुमको पता है सेक ए सेक ए का फॉर्मूला क्या होता है? हाइपोटेनस अपॉन बेस, बिल्कुल कॉस का उल्टा। तो हाइपोटेनस हमेशा बड़ा ही होगा बेस से, मतलब ये वैल्यू हमेशा वन के बड़ी होगी या वन के बराबर होगी। अब वन के बराबर कब होगी ये मैं बताऊंगा आपको, है ना। अभी अब तुम बोलोगे यार हाइपोटेनस कभी बेस के बराबर तो होगा नहीं, तो वन कब होगा? अरे बेसिकली उस केस में ट्रायंगल फॉर्म नहीं होता है, है ना। जीरो डिग्री और नाइन्टी डिग्री के केसेस में ये सारी वैल्यूज आती है बराबर वन। ओके, वो अपन जब वैल्यूज निकालेंगे जब डिस्कस करेंगे। अभी केवल ये बताना था तुमको कि इनकी वैल्यूज कभी वन से ज़्यादा होती नहीं है, साइन कॉस की वन से ज़्यादा होती नहीं है, और कॉस सेक की वन से कम होती नहीं है। कॉसेक और सेक की, कॉसेक और सेक की वन से कम कभी नहीं होगी, साइन कॉस की वन से ज़्यादा कभी नहीं होगी। ये बात आप लिख लो, समझ में भी आ रहा होगा कि भाई बेस कभी भी हाइपोटेनस से ज़्यादा तो हो नहीं सकता। अब आ जाते हैं, इंडिकेट करो perpendicular hypotenuse and base with respect to the angle marked x. यहां पे एंगल मार्क्ड है एक्स, तो परपेंडिकुलर क्या होगा? फटाफट अपनी नोटबुक में इन तीनों केस का आप लोग लिखो, मुस्कुराओ और बताओ बना पा रहे हो कि नहीं, फिर मैं बताता हूं। ये एक्स है, कर लिया, मैं हट जाता हूं, लिख लिया, चलो वीडियो को पॉज करके कर लिया होगा आप लोगों ने। अब ये एक्स के सामने वाली साइड आपकी परपेंडिकुलर होती है, तो ये एक्स है तो परपेंडिकुलर क्या होगा इस केस में? परपेंडिकुलर क्या होगा इस केस में? परपेंडिकुलर क्या होगा? That is B. Base क्या होगा? That is a, भाई बेस ए है, और हाइपोटेनस क्या होगी? That is C. सब चीजें बता दी मैंने, है ना। हाइपोटेनस तो हमेशा लॉन्गेस्ट साइड होती है, 90 डिग्री के सामने वाली हाइपोटेनस होगी। बेस तुम्हारा क्या होगा? That is adjacent side, वो ए होगी और परपेंडिकुलर सामने वाली। अब ये एक्स है तो इस एक्स के लिए परपेंडिकुलर ये बन जाएगा, 90 डिग्री के सामने वाली होती है हाइपोटेनस, तो ये 90 डिग्री हाइपोटेनस हो गई। This is your hypotenuse, this is your perpendicular and this is your base. For case two, base will be your D, E will be your perpendicular and F will be your hypotenuse. Third वाले में क्या करोगे? थर्ड वाले में क्या करोगे? खुद से बताओगे। ये एंगल मेजर्ड एक्स है, है ना, ये 90 डिग्री है, 90 डिग्री वाला क्या, आई क्या होगा? आई क्या होगा? कर लिया भाई, आई इसमें क्या होगा? हाइपोटेनस, है ना, एक्स के सामने। This will be your perpendicular, G will be the perpendicular in this particular case. Don't get confuse, मैं यहां पे बेस का लिख रहा हूं तो ये मैं इस वाले एग्जांपल का लिख रहा हूं। For this, this will be the base. G आपका परपेंडिकुलर होगा और एच आपका बेस होगा।
मेरे ख्याल से सारी बातें समझ में आ गई होगी। 90 डिग्री के सामने वाली हाइपोटेनस होती है, जिस पर्टिकुलर एंगल की बात कर रहे हैं एक्स, उसके सामने वाला परपेंडिकुलर होता है और उसके साथ लगा हुआ है। अब हाइपोटेनस हो गया, परपेंडिकुलर हो गया, जो तीसरा बचा हुआ है वो बेस होगा। इस तरीके से आप ये वाला सवाल कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं। बड़े आगे चलो। इन द फॉलोइंग फिगर आपको साइन ए की वैल्यू बतानी है, कॉस सी की वैल्यू बतानी है, टेन ए की वैल्यू बतानी है और कॉसेक सी की वैल्यू बतानी है। ये तेरह है, फिर 90 डिग्री के सामने मतलब ये हाइपोटेनस हो गई, ये 90 डिग्री के साथ लगी हुई है, है ना। अब देखो पहले किसकी बात कर रहे हैं, ए की। यार ये ए है, है ना, this is your A. Hypotenuse समझ में आ गई, या तो ये बेस होगा या ये परपेंडिकुलर होगा। मैंने मेरे को कभी इस ट्रायंगल में प, वो लगानी है पाइथागोरस थ्योरम, तो मैं क्या बोलूंगा, ए सी स्क्वायर बराबर B C square plus A B square. अब ए सी कितना है, थर्टीन का स्क्वायर, बी सी कितना है नहीं पता, प्लस ए बी कितना है, दैट इज फाइव का स्क्वायर, ये हो जाएगा one sixty nine minus twenty five बराबर B C square, one forty four will be B C square. तो बी सी की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेल्व, बी सी आ गया ट्वेल्व। अब for sine A, sine A के लिए मैं कभी बात करूं आप लोगों से, तो साइन ए का फॉर्मूला क्या बनेगा, दैट इज साइन ए के लिए, एंगल ए के लिए ये परपेंडिकुलर होगी, भाई साइन ए के लिए ये परपेंडिकुलर होगा, है ना, ट्वेल्व परपेंडिकुलर होगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, ट्वेल्व परपेंडिकुलर होगा और हाइपोटेनस तो थर्टीन ही होगी। कॉस सी की मैं बात करूं, कॉस सी, ये रहा मेरा कॉस सी, है ना, कॉस सी पहले ए ए के निकाल लेते हैं ना, पहले ए ए के निकाल लेते हैं। ए ए में अभी मैं ए में बात करूं तो ये मेरा ए के लिए परपेंडिकुलर है, है ना, ए के लिए ट्वेल्व मेरा परपेंडिकुलर है और फाइव मेरा बेस है, थर्टीन मेरा हाइपोटेनस है। तो टेन ए की वैल्यू होती है perpendicular upon base. For A perpendicular क्या है ट्वेल्व और बेस कितना है पांच। अब सी के लिए सब कहानी उल्टी हो जाएगी, सी के लिए जो परपेंडिकुलर है वो बेस बन जाएगा और जो बेस है वो परपेंडिकुलर बन जाएगा, हाइपोटेनस वही रहेगी। ये सी है, सी के लिए कहानी बदल जाएगी, ये सी है तो सी के लिए ये आपका क्या हो जाएगा, this will be your base and this will be your perpendicular, क्योंकि सी के सामने वाली परपेंडिकुलर। तो कॉस सी के लिए base, base upon hypotenuse, base upon hypotenuse, तो बेस कितना है, बेस है आपका ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, बिल्कुल सेम आ गया, साइन ए कॉस सी के बराबर होता है, है ना। अब करेंगे अपन ये भी प्रूफ, घबराने का नहीं। कॉसेक सी की बात करो, कॉसेक सी कितना है, तो कॉसेक सी का फॉर्मूला क्या होता है, that is hypotenuse upon perpendicular, बिल्कुल उल्टा साइन के, साइन में पी बाई एच होता है तो कॉसेक में एच बाई पी होगा, पर एच इसमें उल्टा हो जाएगा। सी के लिए, सी के लिए हाइपोटेनस क्या है, वो तो सेम ही है थर्टीन, पर सी के लिए परपेंडिकुलर क्या हो गया पांच, तो तेरह बाई पांच आएगा।
है ना। इसका रेसिप्रोकल मत करते थे, यहाँ ए है यहाँ पे सी है, एंगल से वैल्यूज बदल जाती है, क्योंकि मैंने अभी बताया फॉर एंगल सी परपेंडिकुलर अलग है और बेस अलग है, ए के लिए अलग बातें हो जाएगी। इंपॉर्टेंट है, नोट कर लिया, सबके आंसर यही आए होंगे। बड़े आगे, बहुत बेसिक क्वेश्चन था। चलिए अगला सवाल क्या करेंगे इसमें बताइए अब। तो यार ये बहुत ही प्यारा सवाल है, वीडियो को पॉज करो, खुद से अटेम्प्ट करो, मुस्कुराओ, बनना चाहिए। क्या कह रहा है यार, ट्रायंगल पी क्यू आर है, राइट एंगल्ड क्यू पर है। राइट एंगल कहां पर है? क्यू पर है। This is right angle at Q. बहुत ही बढ़िया। क्यू आर कितना है? थ्री सेंटीमीटर है। P R minus P Q one centimetre है। जो पी आर में से पी क्यू जा रहा है वो वन है। मैंने क्या किया, लेट मैंने माना कि मैंने इस साइड को पी क्यू को, लेट पी क्यू मैंने मान लिया एक्स, तो पी आर क्या हो जाएगा, मेरे, मेरे पास एक रिलेशन दिया हुआ है, that is P R minus P Q आपका वन है, तो पी क्यू मैंने एक्स मान लिया तो पी आर हो जाएगा वन प्लस पी क्यू, और पी क्यू की वैल्यू मैंने एक्स मान ली तो पी आर हो जाएगा वन प्लस एक्स। अब मैं कभी ये देखूं राइट एंगल ट्राइंगल है तो पाइथागोरस थ्योरम लग जाएगी इसमें, वो होगा पी आर स्क्वायर बराबर P Q square plus Q R square, है ना। पी क्यू स्क्वायर कितना होगा, तो पी क्यू स्क्वायर तो आपका एक्स है तो x square plus one, Q R आपका तीन है तो थ्री का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर दैट इज नाइन हो जाएगा। क्यू आर भी गिवन ही है, गिवन जो चीजें हैं वो तो है ही। आपको निकालना क्या, साइन आर और ये सब निकालना है, तो पहले मैं साइड ऑन तो निकाल लूँ। तो पहला टारगेट तो मेरा साइड निकालने का, मैंने पी क्यू को एक्स माना तो पी आर मेरा हो गया वन प्लस एक्स। बहुत ही बढ़िया। पी आर कितना है, वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर, यहाँ पे लगेगा ए प्लस बी का whole square that is one plus two x plus x square बराबर एक्स स्क्वायर प्लस नाइन। ये खत्म हो जाएगा, ये उधर जाएगा टू एक्स बराबर एट, एक्स बराबर फोर, एक्स बराबर फोर आ गया। तो अब यहां से मेरे को समझ में आ गया जो पी क्यू की वैल्यू है वो कितनी है, फोर सेंटीमीटर। बहुत ही बढ़िया। पी क्यू की वैल्यू कितनी है, फोर सेंटीमीटर, और जो पी आर है उसकी वैल्यू कितनी है, फाइव सेंटीमीटर। अब निकालना क्या है, सारी वैल्यूज निकल गई यार, सारी वैल्यूज निकल गई, यहाँ पे रख देते हैं तो सब चीज़ें समझ में आ जाएगी। ये पी आर अपना माना था पाँच हो गया और ये पी क्यू अपना चार हो गया। अब तुमको निकालना क्या है, साइन आर. यहाँ पे अपन निकाल लेते हैं, पेन बदल लेते हैं। साइन आर, साइन आर के लिए, साइन आर के लिए ये साइन आर है, है ना, आर के लिए परपेंडिकुलर क्या होगा, दैट इज पी क्यू, है ना, upon hypotenuse that is P R. तो ये हो जाएगा फोर बाय फाइव। साइन का फॉर्मूला क्या होता है, perpendicular upon hypotenuse. Sine R के लिए परपेंडिकुलर पी क्यू होगा अपॉन हाइपोटेनस। इसी तरीके से कॉस आर, कॉस आर का फॉर्मूला होता है बेस अपॉन हाइपोटेनस। आर के लिए ये बेसिकली बेस है, इस आर के लिए ये बेस है, ये परपेंडिकुलर है और ये हाइपोटेनस है। तो बेस अपॉन हाइपोटेनस मतलब ये बेस है क्यू आर, तो तीन अपॉन पांच, और क्या निकालना है, टेन आर।
तुमको एक बात तो समझ में आई गई है, टेन आर क्या होता है, sine r upon cos r, sine r upon cos r. क्योंकि पी बाई बी कब बनेगा, जब पी बाई एच में से बी बाई एच, एच और एच कैंसिल, तो ये पी बाई बी बन गया, that is four by three. Important बात, टेन आर क्या होता है, sine r by cos r. सारी वैल्यूज निकल गई, बहुत आसानी से ये सवाल भी आप लोगों ने कर लिया होगा। बड़े आगे बहुत बेसिक चीज़ें हैं, अब प्रूव वाली चीज़ें बहुत आती है इसमें, तो प्रूव कर लेते हैं, ये प्यारा सा सवाल प्रूव कर लेते हैं। Tan theta one minus tan theta minus cot theta one minus cot theta. अपन जानते हैं टेन थीटा क्या होता है, that is sine theta by cos theta is your tan theta, we know that, we know that. ये बात पता है ना, कैसे आया अभी दिखाया मैंने तुम लोगों को। टेन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, that is P by B perpendicular upon base. Cos theta का फॉर्मूला क्या होता है, base upon hypotenuse. Sine theta का फॉर्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। जब साइन बाय कॉस करोगे तो sine theta by cos theta करा तो साइन थीटा की वैल्यू क्या है, P by H upon B by H, ये पी बाई बी बन गया, which is nothing, it is tan theta. ये प्रूफ बता दिया मैंने तुमको इसका, है ना। तो कभी sine theta by cos theta tan theta होता है तो कॉट थीटा बिल्कुल रेसिप्रोकल होता है टेन थीटा का, one by tan theta, one by sine by cos मतलब ये बनेगा cos theta by sine theta. बहुत सिंपल है Trigonometry, बस थोड़ा सा दिमाग खुला रखना। अब ये बातें आ गई, यहाँ पे सब्सटीट्यूट करें, एल एच एस में आर एच एस बनाने की कोशिश करते हैं तो ये क्या बन रहा है ध्यान से देखना, ये बन रहा है sine theta by L H S को लिया है, हाँ मैंने एल एच एस को लिया है, ये बन रहा है sine theta by cos theta upon one minus sine theta by cos theta minus cos theta by sine theta upon one minus cos theta by sine theta. ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ देखूँ, कभी मैं यहाँ पे एक चीज़ देखूँ तो कभी मैं एलसीएम लेता हूँ नीचे तो ये कॉस थीटा हो जाएगा, सबसे नीचे ये आ जाएगा cos theta minus sine theta upon cos theta, है ना, और ऊपर क्या है sine theta by cos theta minus, आराम से देखो, आराम से चीज़ों को देखो, है ना, यहीं पे ही अपन आगे बढ़ते हैं इसी पेज पर।
आप लोग भी करो इसके आगे। हम्म, अभी मैं कुछ स्टेप जंप कर दूं, मैंने क्या बोला, यहां पे कॉस थीटा एलसीएम लूंगा तो क्या बनेगा, देखो ध्यान से, तो बनेगा sine theta by cos theta upon cos theta minus sine theta upon cos theta, ठीक है, minus cos theta by sine theta upon में sine theta minus cos theta upon sine theta. इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल। अब ये माइनस साइन कभी अंदर मल्टीप्लिकेशन होगा तो ये देखो आराम से sine theta upon cos theta minus sine theta कुछ बन रहा है, और माइनस में ये माइनस कभी अंदर चला जाएगा, है ना, इसको प्लस ही कर लेते हैं, ठीक। ये माइनस कभी अंदर चला जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, that will be cos theta minus sine theta. तो ये बन रहा है कॉस थीटा और नीचे क्या बन रहा है cos theta minus sine theta, और ये एलसीएम निकल जाएगा cos theta minus sine theta, और ऊपर क्या बन जाएगा cos sine theta plus cos theta, hence proved. यहाँ पे मैंने क्या किया, ये माइनस को इधर भेज दिया अंदर, डिनोमिनेटर में अंदर भेज दिया, तो ये ये बेसिकली माइनस तुम कॉमन निकाल लो यहाँ से, या ये समझ लो माइनस कॉमन निकालोगे तो कॉस माइनस साइन बन जाएगा, क्योंकि यहाँ भी कॉस माइनस साइन है, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। इस तरीके से हेंस प्रूव्ड, बहुत आसानी से ये प्रूव हो गया, ठीक है। यहाँ पे अपन ने क्या सीखा कि जो टेन थीटा होता है, ये लिख लेना, जो टेन थीटा होता है वो होता है sine theta by cos theta के बराबर, ओके। और जो कॉट थीटा होता है वो होता है cos theta by sine theta के बराबर, ठीक है। आ गई बात समझ में? बड़े आगे चलो अगला सवाल। अब यार इसमें मैं एक कर देता हूं, एक तो आप खुद ही कर लोगे, ये वाला मैं करके बता देता हूं। देखो टेन ए की वैल्यू, अब टेन ए की वैल्यू तुमको दे रखी है, that is ये थ्री उधर जाएगा तो टेन ए की वैल्यू दे दी फोर बाई थ्री, ठीक। तो अपन एक राइट एंगल ट्रायंगल ही बना लेंगे, है ना। ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया। टेन ए की वैल्यू फोर बाई थ्री दे रखी है, मतलब perpendicular upon base. For a perpendicular क्या होगा, ये होगा, ये बेस होगा, ये हाइपोटेनस होगा, ठीक है। परपेंडिकुलर अपॉन बेस की वैल्यू तुम्हारे पास है, परपेंडिकुलर कितना है, दैट इज फोर, फोर एक्स मानोगे या फोर मान लो, बात एक ही है, आखिरी में रेशियो ही निकाल रहे तो कैंसिल हो जाएगा। बेस कितना है, थ्री है, हाइपोटेनस निकालना है तो वो आराम से निकल जाएगी, दैट इज इक्वल टू पांच। अब टेन है तुम्हारे पास है तो तुम सेक ए भी निकाल सकते हो, सेक ए क्या होता है, that is hypotenuse upon base. Hypotenuse पाँच है, बेस आपका तीन होगा। कॉसेक ए भी आप निकाल सकते हो। कॉसेक ए क्या होगा, that is hypotenuse upon perpendicular. Hypotenuse कितना है बच्चा, पाँच, परपेंडिकुलर कितना है, चार। वैल्यू पुट कर सकते हो, पाँच में से तीन माइनस पाँच में से चार अपॉन पाँच में से तीन प्लस पाँच में से चार। अब पहला वाला क्वेश्चन ही मैं करके बता देता हूँ। अंडर रूट में केवल ये वैल्यू पुट करनी है, पाँच बटे तीन माइनस पाँच बटे चार अपॉन पाँच बटे तीन प्लस पाँच बटे चार। ठीक है, तो क्या बन रहा है ये ध्यान से देखें आप, है ना। तो आप पहले तो ट्वेल्व एलसीएम निकलेगा, ये हो जाएगा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी माइनस फिफ्टीन रूट में अपॉन में ट्वेल्व, है ना। फाइव फोर ज़ा twenty plus fifteen that is thirty five upon twelve, cancel, ये बन गया पाँच अपॉन रूट पैंतीस, ये बना one by root seven, one बाहर आ जाएगा भाई, पाँच अपॉन पैंतीस बन जाएगा, that is one by root seven. इस तरीके से हो जाएगा। ये वाला आप प्रूव कर सकते हो। साइन ए की वैल्यू कितनी होगी बच्चा, sine A that is perpendicular upon hypotenuse, cosec A का बिल्कुल उल्टा चार बटे पाँच, और कॉस ए बिल्कुल सेक ए का उल्टा that is base upon hypotenuse तीन बटे पाँच। वैल्यू पुट करना, आंसर निकल जाएगा। कर लोगे? बहुत आसान है यार, है ना, बताना कि हो गया था। चलो, in a triangle A B C, again very easy question, ये वाला क्वेश्चन होमवर्क दे देते हैं, है ना। आंसर बताना आपको, साइन ए निकालना है, कॉस सी निकालना है, टेन ए निकालना है, गिवन है, ए बी आपको, ए बी आपको फाइव सेंटीमीटर गिवन है, राइट एंगल बी पर है, बी सी आपको ट्वेल्व गिवन है, आपको इनकी वैल्यूज निकालनी है। ठीक है, चलो अब क्या बोल रहा है, ये एक सवाल मैं और करा देता हूं, उसके बाद कुछ ट्रू फॉल्स और कराऊंगा, है ना। तो अब ये वाले क्वेश्चन को देखो जल्दी से, अटेम्प्ट करो खुद से। क्या कह रहा है, twenty two cos A minus three sine A is equal to twenty sine A, then find the value of tan square A plus sine square A dot sec square A. पहले इक्वेशन देखते हैं जो अपने को गिवन है, twenty two cos A minus three sine A बराबर ट्वेंटी साइन ए, ये अपने को गिवन था। कभी मैं इसको ध्यान से देखूं, इसको उधर ले गया तो ये बना ट्वेंटी टू कॉस ए बराबर ट्वेंटी थ्री साइन ए। ठीक है, ये अपना बन गया। यहां से मैं कभी देखूं तो कॉस ए को उधर भेजा, ट्वेंटी थ्री को इधर भेजा, तो ये आया twenty two upon twenty three, that is sine A upon cos A.
Sine upon cos A क्या होता है, that is equal to tan A. यार टेन ए की वैल्यू आ गई आपके पास, टेन ए की वैल्यू तैयार है आपके पास। और टेन ए होता क्या है, that is perpendicular upon base is your tan A. Tan A निकल गया, टेन ए निकल गया मतलब एक ट्रायंगल आप अज्यूम कर सकते हो, यहां पर ए बना दिया, यहां पे बी बना दिया, यहां पे सी बना दिया। टेन ए परपेंडिकुलर आपको बनाना है 22 का, ए के लिए परपेंडिकुलर यही होगा, ये 23 और ये हाइपोटेनस हो जाएगा 22 का स्क्वायर प्लस 23 का स्क्वायर। ठीक है, अब तुमको निकालनी है value tan square A plus sine square A dot sec square A, है ना। तो टेन स्क्वायर ए की मैं बात करूं तो टेन स्क्वायर ए क्या हो जाएगा, 22 अपॉन 23 का square plus sine square A की मैं बात करूं तो साइन स्क्वायर ए के लिए परपेंडिकुलर ये हो जाएगा 22, है ना, और ये क्या हो जाएगा 22 का स्क्वायर, साइन स्क्वायर ए में 22 का स्क्वायर और ये भी हाइपोटेनस का स्क्वायर, मतलब ये स्क्वायर रूट हट जाएगा, तो ये बनेगा 22 का स्क्वायर प्लस 23 का square dot sec square A. Sec square A के लिए हाइपोटेनस का स्क्वायर मतलब ये आएगा 22 का स्क्वायर प्लस 23 का square upon base, base is 23 का स्क्वायर। ये इससे कैंसिल हो गया, ये क्या बन रहा है आपका 22 का स्क्वायर अपॉन 23 का स्क्वायर प्लस 22 का स्क्वायर अपॉन 23 का स्क्वायर, कुछ इस तरीके से बन रहा है। अब तुम यहां पे भी देख पा रहे हो 22 का स्क्वायर अपॉन 23 का स्क्वायर कॉमन निकल सकता है या टू टाइम्स ऑफ दिस कर सकते हो, आपको दोनों की वैल्यू पता है, सीधे सॉल्व कर लोगे। दैट इज 2 टाइम्स 22 का स्क्वायर अपॉन 23 का स्क्वायर, 22 का स्क्वायर होता है 484, 23 का स्क्वायर होता है 529। वैल्यू पुट करना, आंसर निकल चुका है। इंपॉर्टेंट पता है क्या है यहाँ पे, इंपॉर्टेंट क्या है, मैंने यहाँ पे tan square A plus sine square A, इसको मतलब ऑपरेट करने के पहले ये सोच लिया था कि यार टेन स्क्वायर ए को तो मैं लिखूंगा ऐसे ही, पर साइन स्क्वायर ए क्या होता है P square upon H square into ये क्या हो जाएगा sec square A H square by B square, ये खत्म, ये भी P square upon B square ही बन गया, मतलब ये भी टेन स्क्वायर ए ही बन गया, मतलब ये obviously 2 times tan square A का आंसर आएगा, क्योंकि पी बाई बी का होल स्क्वायर मतलब ये भी टेन स्क्वायर ए है, पहले से एक टेन स्क्वायर ए तैयार था, मतलब answer 2 tan square A आएगा। टेन ए की वैल्यू पहले ही निकल चुकी है 22 अपॉन 23, मतलब 2 टाइम्स टेन स्क्वायर ए अपना आंसर आया, 2 टाइम्स टेन स्क्वायर ए मतलब 22 अपॉन 23 का स्क्वायर। कैलकुलेशन करने की कोई जरूरत नहीं थी, ये आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। और सिंप्लीफाई करना है तो बता दी 22 का स्क्वायर 484 होता है। तो लॉजिक समझो कि चीजों को अप्रोच कैसे करना है। आपको फॉर्मूले पता है सब, ए ए ए है, ए के लिए परपेंडिकुलर ये।
बेस ये और हाइपोटेनस ये है ना, हाइपोटेनस का स्क्वायर करोगे तो वो स्क्वायर रूट खत्म हो जाएगा। इस तरीके से सोच लिया, बड़े आगे चलो। लास्ट ट्रू फॉल्स जस्टिफाई करने हैं आपको अपने answer. The value of tan A is always greater than one. भाई टेन ए की वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन वन होगी क्या? तो पहले देखो टेन ए का फॉर्मूला क्या होता है, that is perpendicular upon base. तो ऐसा जरूरी तो नहीं है कि परपेंडिकुलर बड़ा हो बेस से, है ना। कभी परपेंडिकुलर हमेशा बड़ा होता बेस से तो अपन बोल देते टेन ए की वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन वन होती। आप लोग बताना आपने आंसर क्या लिखा, पहले का आएगा फॉल्स, दूसरे का आपने क्या लिखा, सेक ए की वैल्यू, सेक ए की वैल्यू जो है वो दे दी four by three for some values of A. बिल्कुल सेक ए होता है हाइपोटेनस अपॉन बेस, हाँ हाइपोटेनस ग्रेटर है बेस के, मतलब किसी ए पर ये वैल्यू दे सकता है सेक ए फोर बाई थ्री, बिल्कुल। तो ये स्टेटमेंट ट्रू है, ये स्टेटमेंट ट्रू है। थर्ड वाला sine A is the product of sine and A, मैंने स्टार्टिंग में बोला था साइन इस साइन ए प्रोडक्ट नहीं होता, इसको बोलते हैं साइन ऑफ एंगल ए, तो ये तो फॉल्स है। अच्छा ये वाला क्वेश्चन देखो, आखिरी वाला, फोर्थ वाला भी मैंने समझाया है तुम लोगों को। साइन थीटा जो है वो क्या है, ट्वेल्व अपॉन फाइव। अब तुमको पता है साइन थीटा का फॉर्मूला होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर पे ट्वेल्व है, हाइपोटेनस पे पांच वैल्यू है। क्या परपेंडिकुलर ग्रेटर हो सकता है हाइपोटेनस से? यहाँ पे साइन थीटा वन से ज्यादा आ रहा है, टू पॉइंट कुछ, मैंने बोला था साइन थीटा हमेशा वन से छोटा होता है, तो यार ये स्टेटमेंट तो फॉल्स है। तो केवल एक ट्रू है सेकेंड स्टेटमेंट, बाकी सारी फॉल्स है। मेरे ख्याल से ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो सबको चमक गया होगा, अटेम्प्ट कर लो, पूरी एक्सरसाइज बन जाएगी, मचा दो, है ना। अगली क्लास में कॉम्प्लीमेंट्री एंगल की प्रॉपर्टी देखेंगे। Believe in you, you can do whatever you want to do in your life. हमेशा मुस्कुराते रहो और मचाते रहो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए मन लगा के पढ़ाई करते रहो। Thank you so much, bye bye, take care.
पढ़ाई करते रहें। All the very best.